पूरी मार्कीट को हिला के रख दिया है जिस तरह से उनने रिपोर्ट दिया है और पूरा का पूरा एलिगेशन अगर आप देखोगे तो आपको सेभी के चेर परसन पे जाता हुआ दिख रहा है कि कही ना कही उनका इन्वाल्मेंट था उसकी वज़ा थे जो अडानी का पूर्ट था उनका वो दिया था उस पे कोई अच्छे से इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है और उसके पीछे जो बताया जा रहा है वो बताया जा रहा है कि सेभी के चेर परसन जो है उनका डारेक्ट इन्वाल्मेंट है तो यह चीज ने मार्किट को हिला के रख दिया है और सबके माइन में यही चल रहा है कि मार्किट कल के दिन में क्या उपन होगा किस तरह से उपन होगा हमें क्या करना चाहिए क्या में पोर्टफोलियो निखाल देना चाहिए जो भी लॉसे हैं बुक कर लेने चाहिए तो इसको डिसकस करेंगे कि कल आपको क्या करना निफ्टी वैंग निफ्टी के जो important बड़े sport areas हैं वो कहां पे रहेंगे और जो opportunities रहेंगी वो आपको कैसे देखने को मिलेंगी उसके लिए आपको कैसे prepare रहना है तो ये सारी चीज़े हम आज की वीडियो में discuss करेंगे पहले एक बर देख लेते हैं कि इनके जो allegations हैं यहां प है कि यह सारी allocation यहां पर baseless हैं और उनके जो finance हैं वो open book हैं वो सबको पता हैं कि मेरे कहां कहां पर finance हैं और क्या क्या चीज़ें उनकी जो हैं वहां पर open हैं बट इतनी चीज कहने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि यहां पर आप हैडल बग का report देखोगे इसने हर एक चीज के साथ आपको एक proof बना के दिया यहां पर आप देखोगे जो funds थे ठीक है GDOF आपका एक fund था जिसमें अडानी stocks में पैसा लगता था दूसरा यहां पर IP प्लस fund 1 था जिसमें अडानी के stocks में पैसा गूम फिरके लगाया जाता था और यहां पर इसी funds में इनका involvement दिख investigation नहीं हुआ है तो सेभी यहां पर इसमें involved था उस वज़ा से investigation नहीं हो पाया यहां पर इन्हों ने बताया है कि इनका जो account open हुआ था वह कौन सी date को account open हुआ तो और इसका अगर आपको डिटेल में पढ़ना तो इसका मैं लिंक आपको description box में दे दूँगा जो भी हिडलब कुछ बगेरा इन्होंने जो हैं मार्क करके दिए इनके आप देखोगे तो यहां पर जेपैग इन्होंने अटैज किए इसके साथ ठीक ही सारी चीज़ें आपको खुद से पढ़नी है तब आपको idea लगेगा कि real में funda है किस तरह से यह सारी चीज़ें बनी है बाकि अब market क लोपन होगा तो हमें clarity मिलेगा कि क्या कुछ खास होने वाला है Nifty Bank Nifty के चार्ट पर देखेंगे कि कल अगर market बहुत बड़ा gap down हो जाता है फ्लैट ओपनिंग होता है हलका फुलका gap down होता है तो तब आपको क्या reaction देखने को मिलेगा तब सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए यहां पर court के related भी कुछ चीज़ें आई है जैसे court ने कहा था कि सेभी किसी चीज तक नहीं पहुंचा है अभी तक तो उसके हिसाब से भी हैडल बग ने कहा है कि यहां पर court ने भी जो चीज़ लिखी है सेभी का negligency है कि अभी तक अडानी ग्रूप का जो भी हमारा यह scandal चल रहा था इस पर investigation नहीं कर पाएं तो यहां पर निफ्टी के चार्ट पर आ जाते हैं निफ्टी के चार्ट पर आप देखोगे न तो important sport area जो मिरको दिख रहे हैं वो दिख रहा है 23,000 जो आपका बहुत important area रहेगा और 23,600 यह range आपका बहुत important रहेगा जो यहां से अगर आप calculate करोगे तो लगबग 13-1400 पॉइंट का space आपको यहां पर दिखता है जो major sport area है ठीक है अगर market कल के दिन में reaction negative reaction करता है तो market sport resistance यह चीज़े नहीं देखेगा क्योंकि रिसेंट भी जब market में क्रोना का fall आ area था next in market उसी sport area की नीचे open हुआ उसी एरिया ने आजा resistance वर्क किया उसके बद बड़े gap down हमें देखने को मिले यह sport area अगर आप देखोगे तो एक ही candle में तूटता हुआ दिखा उसके बाद यह इसके नीचे का sport area देखोगे तो यह विदा gap down तूटता हुआ दिखा तो जब market sport and resistance को उतने अच्छे से value नहीं देता है तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है दूसरा अगर market कल की दिन में gap down open हो जाता है ठीक है gap down open हो गया 1% 2% मान के चलो कुछ भी gap down open होता है तो तब आपको क्या प्लान करना है तो यहां पे सबसे पहले आपको यह सोचके चलना है कि dent किसको देखने को मिलेगा जिसके पास portfolio है ठीक है क्योंकि यहां पे जो members ने एक दो lot दस lot लेके रखें उनको पता ही था कि इतना हमारा loss होने वाला वो लेके निकल जाएंगे वो अपना plan कर लेंगे बट जिसके पास portfolio है उनको सबसे बड़ा rent यहां पे देखने को मिल सक है और आपका portfolio भी 1% गिरता है तो कहीं नगी आपका beta 1 है आप सेम index के साथ put plan करोगे और put लेके बैठ होगे अपने portfolio के हिसाब से अगर आपका beta high है index nifty 1% गिरता है और आपका index 3% 4% गिर जाता है यह 2% गिर जाता है यह 2% बढ़ जाता है तो आपका beta high है तो इसके साथ आप mid cap के puts को add कर लेना है उसके बाद आपको time मिल जाएगा अपने जो stocks हैं उनको exit करने के लिए तो सबसे पहला जो काम आपको करना है को mid cap का hedge लोगे जो members का beta high है क्योंकि अगर आप mid cap का hedge ले रहे हो और beta आपके portfolio का high है तो अगर आपका index गिरता है 1% तो आपको यह hedge 500 के लगबग nifty आपको मिला था उसके बाद nifty 24,000 trade किया है कहने का मतलब यह है कि market उपर जाने के बाद अगर नीचे आता है तो फिर से market उपर जाता है तो यहां पर यह जो uptrend रहेगा ठीक है इस news के बाद जब भी यह sort out हो जाएगा तो कोई ना कोई uptrend फिर से बनेगा त तो तब आपको फिर से portfolio बनाना start करना है investing start करना है क्योंकि यह news is temporary रहती है market आपका permanent है जब भी market आप देखो के क्रोना में गिरा उपर आ गया उससे पहले bubble blast हुआ तब के time पे उपर आ गया उससे पहले आप देखो कि 1992 scam हुआ तो scam में market हमेशा recover करने का try करता है तो ऐसा नह candle बना था बहुत नीचे गया market same day recover कर गया तो इस तरह का recovery जो है market करेगा तो इसलिए आपको investing के लिए भी त्यार रहना है अगर कुछ news आप जाता है involvement आ जाता है तो क्या होगा कि यह चर्चा चलेगा दो महीने तीन महीने छे महीने उसके बाद market बूल जाएगा market bottom बनाएग market अपना काम करेगा तो इसलिए जो आपकी investment है अगर आपको लगता है कि हमें अभी करण situation में निकाल नहीं है तो उसको आप exit दे सकते हो portfolio के लिए hedge ले सकते हो उसके बाद bottom पे आपको फिर से opportunity मिलता है तो फिर से अपना portfolio build करना start करना क्योंकि अभी तक आप track कर लो पूरा क 2020 का crash है उसके बाद market ये recover किया यहां पर 2009 का crash है market इस तरह से recover किया उसके बाद अब थोड़ा सा और पीछे जाओगी तो आपको idea लगता रहेगा कि साथ साथ में यहां पर क्या क्या होता रहा ठीक है यहां पर देखोगी आपका 2000 का crash है और यहां पर 2000 के जो crash में market गिरा उसक एक चीज बदल जाएगी बट market का structure है वो इस तरह का रहने वाला है हर एक crash के बाद market बाउंस करता है तो इसलिए आपको opportunity भी देखना है market को छोड़ के नहीं निकल जाना है कि market ने हमें डुबा दिया यह कर दिया वो कर दिया फिर से आप जब market all time high पे होगा फिर से आप regret कर करोगे कि हमने यहां ले लिया होता वो चीज़ें आपको सारी सारी ध्यान में रखनी है वीडियो थोड़ा लंबा हो गया बट यहां पर कुछ चीज़े इंबॉटेंट थी तो discuss करना जरूरी रहता है क्योंकि लोग क्या करते हैं कि crash में निकल जाते हैं फिर से top पे entry लेते और चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलें थैंक यू